नमस्कार दोस्तों, यदि आप Avn के पेशेंट हैं और आप ये सोचते हैं कि क्या खाना चाहिए जिससे आपको एडिक्वेट अमाउंट में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस जैसे एसेंशियल न्यूट्रिशन और मिनरल्स मिल सके, तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। यदि आप Avn के पेशेंट हैं, चाहे आप किसी भी डॉक्टर से ट्रीटमेंट ले रहे हो, कोई सी भी पैथी का ट्रीटमेंट ले रहे हो, एलोपैथी, होम्योपैथी, आयुर्वेदा जैसी भी आपको ट्रीटमेंट आपका चल रहा हो, पर ये वीडियो केवल और केवल आपके लिए है, क्योंकि आज मैं एक ऐसा मिक्स घर पे बनाना बताऊंगा जिससे आपकी बॉडी का जो Avn है उसकी हीलिंग प्रोसेस बढ़ जाएगी और आपकी बॉडी को जो है एसेंशियल न्यूट्रिशन जितने भी Avn के लिए जितने मिलना चाहिए उतने मिलने लगेंगे, जिससे जो है बॉडी की रिकवरी बहुत जल्दी होगी और फीमर का जो हेड है जो नेक्रोस हो गया है वो फिर से अपनी गोलाई में आने लगेगा। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए, यदि अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए। अभी तक चैनल पे आ, आ, जो है आप देखते हैं वीडियोस और लाइक नहीं किया है, लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद पड़ोस की बेल आइकन को ऑल पे जरूर सिलेक्ट कीजिएगा। और आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है इंस्टाग्राम फेसबुक पर ज़रूर फॉलो करें, वहां पर भी पूछ सकते हैं, या फिर आप डेली मेरा लाइव क्लिनिक होता है रात को साढ़े आठ बजे, उस पर आकर के भी फ्री कंसल्टेशन मुझसे ले सकते हैं, या प्रॉपर और पेड ट्रीटमेंट के लिए आप मुझे व्हाट्सएप भी आपकी सारी रिपोर्ट्स कर सकते हैं। सबसे पहले हमको ये जानने की आवश्यकता है कि कैल्शियम जो है हमारे बोन्स के लिए तो अच्छा है ही, हम सभी को पता है बोन्स के लिए बहुत अच्छा है, पर बॉडी के अदर मेटाबॉलिक एक्टिविटीज को बनाए रखने के भी के लिए भी कैल्शियम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होता है इसका। अब इसमें क्या होता है कि हमको जब Avn हो जाता है, आज स्पेशल बात करने वाला हूँ Avn के लिए सप्लीमेंट के बारे में, तो Avn यदि आपको हो जाता है तो केवल और केवल विटामिन डी या कैल्शियम सफिशिएंट नहीं होता है। आप एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाएं, वो आपको जो है सेल के लिए जो भी टैबलेट लिख के देते हैं वो लोग, तो उसमें विटामिन डी या कैल्शियम होता है। ऑफ कोर्स ये एक बहुत बड़ा एलिमेंट है, बहुत एसेंशियल है हम लोगों के लिए, बोन की हेल्थ के लिए, और उसके साथ में मैग्नीशियम भी आपको मिलना चाहिए, पोटेशियम भी मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें और भी बहुत सारी चीजें हैं, फास्फोरस है, फेरम है, बहुत सारे न्यूट्रिशन हमको मिलना चाहिए, तभी नेक्रोसिस भी खत्म होगी और जो फीमर का हेड है वहां पे ऑस्टियोसाइट्स भी आएगी और ऑस्टियोसाइट्स साइट्स जो है अपने आप को गोलाई में ले आएगी और फीमर का हेड फिर से गोल हो जाएगा। तो ये करने के लिए आपको न केवल कैल्शियम की बल्कि दूसरी भी चीजों की आवश्यकता होती है, जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आप किसी भी पैथी में कोई भी ट्रीटमेंट ले रहे हैं उसको तो लेते ही रहे, पर आप घर पर एक मिक्स जरूर बना लें। सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि जो नॉर्मल पर्सन है उसका कैल्शियम कितना रिक्वायर्ड होता है। देखिए थाउजेंड मिलीग्राम जो है किसी भी वयस्क जो भी व्यक्ति है, एडल्ट है, 18 साल से ऊपर के जितने भी व्यक्ति हैं उन सभी को 1000 मिलीग्राम एमजी जिसको हम बोलते हैं उतनी रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट होती है पर डे, है ना। पर डे आपको 1000 एमजी लेना है। अब यदि आप बीमार हैं, किसी बोन डिजीज है आपको, या आप जिम जाते हैं, या फिर आप 18 साल से कम हैं, तो फिर आपको ज़्यादा अमाउंट में कैल्शियम की आवश्यकता होती है। जैसे Avn की ही बात करूं तो Avn में आपको 1000 mg से काम नहीं चलेगा, आपको जो है इससे ज़्यादा लेना पड़ेगा। यदि जो कंडीशन, पैथोलॉजिकल कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है तो आपको इसका डबल भी लेना पड़ सकता है, मतलब 200 मिलीग्राम भी लेना पड़ सकता है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप एलोपैथिक टैबलेट से लें, क्योंकि वो आपका डॉक्टर सिलेक्ट करके देगा कि आपको कितने एमजी की जो है दवाई चलाना है, क्योंकि एलोपैथिक दवाई बहुत अलग होती है और जो हम लोग नेचुरल फूड आइटम होते हैं उसमें जो कैल्शियम होता है उसकी अमाउंट बॉडी में जाकर के अलग एब्जॉर्ब होती है। तो ये दोनों अलग अलग है, इसको कंपैरिजन आप मत कीजिएगा। आपके एलोपैथिक डॉक्टर से आप पूछ सकते हैं कैल्शियम की कितनी रिक्वायरमेंट है, वो उसके अकॉर्डिंग आपको बताएंगे। पर यदि Avn की बात करूं तो Avn में खाने पीने में आपको ऐसे ही चीजों का ध्यान देना है जो आपको 1000 mg से ज्यादा ही आपको जो है कैल्शियम प्रोवाइड कर रही हो। तो उसके पीछे पूरा वीडियो मैंने ये बना रखा है, आप स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। सबसे पहले मैं कुछ आपको एक आ, मतलब ऐसी चीजें बताने वाला हूं जिसको आपको मिक्सी में पीसना है। मिक्सी में पीसने के बाद में दूध में एक दो चम्मच जो है सुबह, दो चम्मच शाम के समय, रात के समय ले लीजिए। आपको एडिक्वेट अमाउंट में कैल्शियम मिलेगा, मैग्नीशियम मिलेगा, पोटेशियम मिलेगा, सब कुछ आपको बराबर मात्रा में मिलते रहेगा। ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स मिलेंगे, फाइबर्स मिलेंगे, तो आपकी बॉडी की पूरी रिक्वायरमेंट Avn के लिए जो होना चाहिए वो फुलफिल हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है जो चिया सीड्स होते हैं, चिया सीड्स जिसको हम बोल देते हैं, ठीक है, वो लेकर के आना है मार्केट से। आपको 150 ग्राम आप लेकर के आ जाइए, या जितने भी आप मैं अभी बताऊंगा 6-7 जो आइटम बताऊंगा वो आप बराबर अमाउंट में भी ले, ले आ सकते हैं। 50-50 ग्राम भी ला सकते हैं, 100 ग्राम भी ला सकते हैं, 200 ग्राम भी ला सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है, आप जितने अमाउंट में जो है बनाना चाहे उतने अमाउंट में बना सकते हैं। तो जो चिया सीड्स हैं वो बहुत ही बढ़िया है, रिच सोर्स है आपके कैल्शियम के लिए और मैग्नीशियम के लिए, बहुत ही बढ़िया होते हैं। और यदि हम बात करें चौवालीस ग्राम के करीब यदि आप चिया सीड्स खाते हैं तो लगभग आपको 280 ग्राम के करीब मिलीग्राम के करीब जो है कैल्शियम मिल जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया सोर्स होते हैं आपके लिए, तो आप बिल्कुल इसको प्रिफर कर सकते हैं। तो चिया सीड्स आपको लेना है, है ना, वो लेकर के मार्केट से आ जाइए। दूसरा जो होता है जो बहुत ही ज्यादा फ्रिक्वेंटली यूज होता है, खसखस।
खसखस जो है, पॉपी सीड्स जो है, खसखस है, ये बहुत ही रिसोर्स है मैग्नीशियम के लिए, कॉपर के, फेरम के, कैल्शियम के बहुत, और पोटेशियम भी बहुत पाया जाता है। तो आप इनको ला सकते हैं बराबर अमाउंट में, जितना आप लाना चाहें उतना इसको बना सकते हैं। खसखस को भी आपको लेकर के आना है, ठीक है। अब इसमें जो है, इसमें मात्रा होती है लगभग, यदि आप 15 ग्राम खसखस लेते हैं तो आपको 250 ग्राम के करीब, 250 एम जी, सॉरी मिलीग्राम के करीब कैल्शियम मिल जाता है। तो ये बहुत बढ़िया रिच सोर्स है, आप इसको भी ला सकते हैं। अगली यदि मैं बात करूं तिल्ली, है ना, जो तिल होती है, सेसमी सीड्स जिसको हम बोलते हैं, उनमें भी बहुत ज्यादा अमाउंट में आपका कैल्शियम पाया जाता है। इसके साथ में फैटी एसिड्स जो होते हैं जो आपके कोलेस्ट्रॉल को भी कम करते हैं, और बहुत दूसरे दूसरे एसेंशियल ऑयल्स भी पाए जाते हैं जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो आपको जो है तिल्ली, सफेद, काली जो भी आपको मिल जाए तो वो लेकर के आना। इसमें अमाउंट कितना होता है कैल्शियम का वो मैं आपको बताता हूँ। लगभग आपने यदि 25 ग्राम के करीब तिल्ली ली है तो उसमें आपको 250 मिलीग्राम के करीब कैल्शियम मिल जाएगा। तो इसको जरूर आप ध्यान रखें, आपको तिल्ली भी लेकर के आना है। अगली यदि हम बात करें रागी की, रागी जो है उसमें भी बहुत ज्यादा मात्रा में मैग्नीशियम भी होता है और कैल्शियम भी होता है, और यही दो एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जो आपकी बोन के हेल्थ के लिए, हड्डी के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। साथ में इसमें जो है पोटेशियम होता है जो आपके नर्व्स के लिए बहुत अच्छा होता है। इसी के साथ में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स भी पाए जाते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया है आपके लिए, क्योंकि ब्लड की सप्लाई यदि आपकी ब्लॉकेज हो गई है फीमर के हेड पे और उस ब्लॉकेज का कारण यदि आपको फैट का डिपोजिशन देखने को मिला है तो बिल्कुल रागी उसके लिए बहुत ही बढ़िया साबित होगी। रागी की यदि हम बात करें तो इसमें लगभग 100 ग्राम यदि आप रागी लेते हैं तो उसमें 300 मिलीग्राम के करीब कैल्शियम होता है, तो इसको भी आप प्रेफर कर सकते हैं। अगली यदि हम बात करें बादाम की, बादाम भी बहुत ही बढ़िया रिच सोर्स है एसेंशियल ऑयल्स का, साथ में आपकी जो है नर्व्स के टॉनिक के रूप में हम लोग इसको देखते हैं, है ना, क्योंकि इसमें पोटेशियम पाया जाता है, कैल्शियम बहुत ही बढ़िया अमाउंट में पाया जाता है इसमें, इसके कारण बोन की हेल्थ के लिए भी आपके बहुत ज्यादा फायदेमंद है। और इसी के साथ में इसमें फाइबर्स भी पाए जाते हैं और कार्ब्स भी पाए जाते हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा एसेंशियल है, तो आप इसको भी ले सकते हैं। अगली यदि हम बात करें अलसी की, तो अलसी बहुत ही शानदार जो है एंटीऑक्सीडेंट है आपके लिए और फ्री रेडिकल्स जो शरीर में होते हैं उसको न्यूट्रलाइज करता है। एज एंटीऑक्सीडेंट आप इसको ले सकते हैं। कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम और आपका फाइबर्स तो इसमें प्रचुर मात्रा में होते ही है। तो आप ये सारी चीजें जो मैंने आपको बताई है, लगभग छह चीजें बताई है, मैं आपको फिर से गिना देता हूं। सबसे पहले मैंने आपको बताया है चिया सीड्स, फिर मैंने खसखस बताई है आपको, फिर तिल्ली आपको बताई है, फिर मैंने रागी आपको बताई है, बादाम मैंने आपको बताई और अलसी आपको बताई है। तो ये जो छह सीड्स हैं, है ना, इन सभी को आप बराबर मात्रा में ले आइए, है ना। छह की छह को लाना है आपको, है ना। छह की छह को बराबर अमाउंट में आप पचास पचास ग्राम लेना चाहते हैं, पचास पचास ग्राम सभी को ले लीजिए, सौ सौ ग्राम लेना चाहते हैं सौ सौ ग्राम ले लीजिए, डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम लेना चाहते हैं डेढ़ डेढ़ सौ ग्राम ले लीजिए। अब इससे ज्यादा मत लाइएगा क्योंकि फिर स्टोरेज का आपको प्रॉब्लम आएगा। तो आप 250 ग्राम यदि सभी लाना चाहते हैं, सभी को 250 ग्राम में ले आइए, सौ सौ ग्राम तो सौ सौ ग्राम ले लीजिए। अब सभी को ले करके और आपको जो है करना ये रहेगा कि मिक्सी में उसको अच्छे से घुमाना रहेगा, अच्छे से मतलब पीस लीजिए, उनको मिक्स कर लीजिए, है ना, और फिर इसका आप उपयोग कर सकते हैं। ये पहला पॉइंट हुआ। दूसरा तरीका यह है कि आप हल्का सा इन सभी को जो है सेक लीजिए, गर्म कर लीजिए, अब एकदम हल्का सा, है ना, क्योंकि मैंने सबसे पहले सेकना इसलिए नहीं बताया क्योंकि बहुत से लोग उसको जला देते हैं, है ना, तो पूरा बर्न हो जाता है, वो फिर खराब हो जाता है। और यदि आप सही तरीके से सेक लेते हैं तो ये बहुत बढ़िया होता है क्योंकि उसके जो एसेंशियल ऑयल्स हैं वो बाहर निकल जाते हैं और वो एक तरीके से एक्टिव हो जाता है खाने के लिए। तो यदि आप सेक करके लेते हैं वेल एंड गुड है, पर ये ध्यान रखें कि जले नहीं कोई से भी। आप अलग-अलग सबको सेक सकते हैं क्योंकि सभी का टेम्परेचर जो है जलने का वो अलग-अलग होता है, तो सबको आप अलग-अलग थोड़े-थोड़े सेक लीजिए, then उसके बाद मिक्सी में डाल के पीस लीजिए। तो ये भी आप कर सकते हैं, ये बहुत ही बढ़िया तरीका है और अच्छे से अब्जॉर्ब भी होगा। या फिर आप बिना सेके भी इसे मिक्स कर सकते हैं। अब आपने मिक्सी में पाउडर बना लिया, इसको एयर टाइट जार में भर करके रख दीजिए, है ना। आप इसको फ्रीज में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रीज में आपने एयर टाइट जार जरूर हो, ये ध्यान रखें, उसको रख दीजिए, है ना। अब इसको जो है आपको लेना है कैसे, आप सुबह सुबह नाश्ते के बाद में या नाश्ते के पहले जैसा भी आप दूध पीते हो, एक कप दूध पीना है, मतलब लेना है 250 एम एल के करीब, मतलब पाव भर के करीब दूध लेना है आपको, थोड़ा सा गर्म कर लेना है उसे, और उसके बाद में आपको 2 चम्मच इसको मिला देना है, जो पाउडर हमने बनाया है उसको मिला देना है, और थोड़ा सा हनी लेना है, हनी भी दूध में मिला देना है। अच्छे से आप उसको मिला लीजिए और उसको पी जाइए, है ना। धीरे धीरे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा आपको, आप जरूर ऐसा ट्राई कीजिए सुबह सुबह। रात के समय आपको क्या करना है, रात के समय ऐसा ही आपको 250 एम एल के करीब दूध लेना है, उसको गर्म करना है। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी मिला देना है आपको, अच्छी प्योर और हर्बल होनी चाहिए हल्दी, हल्दी मिला दीजिए और थोड़ा सा उसको गर्म कर लीजिए। उसके बाद में छान करके आप एक ग्लास में ले लीजिए, आप दो चम्मच अगेन वही पाउडर मिला दीजिए और आप रात को पी करके सो जाइए। मतलब सुबह आपको हनी का उपयोग करना है, रात को आपको टर्मरिक का उपयोग करना है। यदि इस प्रकार से कोई भी Avn का पेशेंट ये फॉलो करता है तो निश्चित रूप से आपकी रिकवरी दस गुना ज्यादा फास्ट हो, फास्ट हो सकती है, क्योंकि दवाइयां तो अपना असर करती ही रहेगी, पर यदि आप बॉडी को फेवरेबल कंडीशन प्रोवाइड कर दोगे, न्यूट्रिशन प्रॉपर तरीके से दे दोगे, तो बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से और बहुत फास्ट जो है रिकवरी आपकी हो सकती है। I hope आप लोगों को एंजॉय हुआ होगा, ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। यदि नहीं समझ में आया नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, साथ में फ्री कंसल्टेशन होता है उस पर भी आप जरूर पूछ सकते हैं। कोई भी दिक्कत होती है तो आप व्हाट्सअप जो है मुझे कर सकते हैं। यदि पेड ट्रीटमेंट चाहिए तभी व्हाट्सअप कीजिएगा, पूरी रिपोर्ट्स आपकी पीडीएफ फॉर्मेट में। Thank you so much. Instagram Facebook पर जरूर फॉलो कीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। नमस्कार।